एक समय की बात है, एक गाउ में दो ब्रिद्ध स्रिया रहती थी, दोनों का इस जगत में कोई नहीं था, वे दोनों ही एक दूसरे का सहारा बन कर बड़े प्रेम भाव से रहती थी, हाला की धर्म से दोनों अलग थी, लेकिन विचार से एक थी, उनमें से एक महिला हिंदू ध दोनों अपने अपने धर्म के हिसाब से प्रभु की आराधना किया करती थी, उनमें से हिंदू धर्म की महिला के घर के मंदिर में, स्री कृष्ण के बाल स्वरुप, लड़्डू गोपाल को बड़े प्रेम भाव से विराजमान किया हुआ था, और उन्हें प्रती दिन एक बालक के समान ही मानती थी, इसलिए कहीं भी बाहर जाती उनके लिए फल खिलोने आदी चीजे लेकर आती थी, और प्रेम पूर्वक उनको भोग लगाती थी, इसी तरह वे दोनों महिलाएं एक दूसरे के परसपर सहयोग से अपना सुखमे जीवन ब्यतीत कर रही थी, वो दो बीतने के बाद स्रावन मास में हिंदू महिला को तिर्थ यात्रा पर जाने का अउसर मिला, तब उसने अपनी अतिप्रिय उस अन्यधर्म की महिला से भी चलने के लिए कहा, चुकि ब्रिद्धावस्ता अधिक होने के कारण वह चलने फिर्णे में थोड़ी असमर्थ थी, इसलिए उसने जाने से मना कर दिया, और कहा कि मुझे चलने फिर्णे में परिशानी होगी, इस कारण तुम्हे भी तिर्थ यात्रा में विग्न रहेगा, तब वो हिंदू महिला उदास मन से तिर्थ यात्रा पर अकेले ही जाने के लिए तैयार हो गई, और जाते वक्त उस उसने उस महिला से कहा, सकी मैं एक महा के लिए तिर्थ यात्रा पर जा रही हूँ, मेरे आराध्य स्री कृष्णा बास्वरूप लड्डु गोपाल का ध्यान रखना, उन्हें बिल्कुल एक बालक की तरह सने देना, प्रति दिन स्नान आधी करा कर सुन्दर वस्त्र आभु पहना कर भोग लगाना, उस महिला ने सब बाते सुनी और बोली की हा सकी तुम चिंता मुक्त होकर तिर्थ यात्रा को जाओ, मैं तुम्हारे लड्डु गोपाल का भली भाती ध्यान रखूंगी, इतनी सब बाते बता कर वह महिला तिर्थ यात्रा को निकल गई, और अन्य म लड्डु गोपाल के स्नान की तैयारी में लग गई, उसके बाद जब वो लड्डु गोपाल को नहनाने लगी, तो उस महिला की नजर लड्डु गोपाल के पाओं की तरफ पड़ी, तो वह दंग रह गई, क्यूकि उनके पैर मुड़े हुए थे, उसे लगा कि उसकी वज लड्डु गोपाल गुत्नों के बल पर बैठी हुए थे, उनका बाल स्वरूप ऐसा ही है, वह बहुत परेशान हो गई, और सोचने लगी कि मैं अपनी सखी से क्या कहूंगी, उसने इतने विश्वास के साथ मुझे ये जिम्मेदारी दी थी, और मैंने लड्डु गोपाल की देखभाल सही से नहीं की, ये सब सोच करव चिंतन में बैठी ही थी की, उसे याद आया कि उसकी सखी ने कहा था कि लड्डु गोपाल सिर्फ एक प्रतिमा नहीं, बलकि जीवित होते हैं, बस फिर क्या था, उसने निश्य किया कि वह दिन प्रतिदिन उनके पैरों की माल से वशिबूत होकर उन्होंने उस पर अपनी अपार क्रपाल उटा दी, और एक दिन वह महिला रोज की भाती प्रातकाल उठकर लड्डु गोपाल को नहलाने का प्रबंद कर रही ही थी, कि उसकी नजर उनके पैरों पर पड़ी, उसने देखा कि उनके लड्डु गोपाल क पैर ठीक हो गए हैं, और यह सब देखकर वह बृत महिला खुशी से फूली न समाई, और यह सारा बृतांत सुनाने के लिए अपनी सखी का बेसबरी से इंतजार करने लगी, कुछ समय पश्चात जब वह हिंदु धर्म की महिला तिर्थी हात्रा पूर्ण करके वापस आई वो अपने लड्डू गोपाल के दर्शन को लालाई थी, और जैसे ही उसने लड्डू गोपाल को देखा, तो आश्चल में पड़ गई, उसने देखा कि लड्डू गोपाल खड़े हुए थे, उसने सोचा कि सायद ये उसके लड्डू गोपाल नहीं है, और अपनी सखी के पास जाकर ये सब पूछा तब उस अन्यधर्म की महिला ने सारा वृतांत उसे सुनाया उसकी बाते सुनकर हिंदू महिला समझ गई की ये सारा खेल उस मुरली धर कृष्ण कनहिया का है और दोड़ी दोड़ी लड़ु गोपाल के पास पहुँची और उनके चर्णों में गि महिला से बोली की हे सकी तु धन्य है तुझ पर स्रीकृष्ण की ऐसी कृपा हुई है जो कोई कभी सोच भी नहीं सकता तुझे नहीं पता कि हमारे लड़ु गोपाल के पाउं तो ऐसे ही हैं क्यूंकि उनका ये बाज स्वरूप बैठी मुद्रा में है देकिन तेरी भक्ती ने उनके इस स्वरूप को बदल दिया और उनके पैर सिधे कर दिया तो दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे और साथ ही कॉमेंट बाक्स में जै लड़ु गोपाल लिखना ना भूले